हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रतीक कुमार और मैं आज BCECE के बारे में बताने जा रहा हूं, UGEAC के बारे में। देखिए यहाँ पे नोटिस जारी किया गया हुआ है, नया नया नोटिफिकेशन है। Notice regarding UGEAC 2020 counselling is uploaded on website. UGEAC का जो है नोटिस जो है आ, उसके वो वेबसाइट पे अपलोड कर दिया जा चुका है। तो चलिए हम बताते हैं वो नोटिस क्या है। कब से हम लोग को इंतज़ार था कि यूजीसी का सेकेंड राउंड काउंसलिंग का अलॉटमेंट लेटर कब आएगा, जो कि अब हम लोग को पता चला कि वो नहीं आने वाला है। अब जो है सब कुछ रद्द कर दिया जा चुका है। अब क्यों रद्द कर दिया जा चुका है वो हम बताते हैं। क्योंकि क्या हुआ कि आ, बहुत सारे बच्चों का ये कंप्लेन था कि उनके जो है सीट मैट्रिक्स में जो है जो चॉइस फिलिंग किए थे उसमें छेड़छाड़ किया गया है, जो कि यहाँ पे बताया गया हुआ है। देखिए आई यहाँ पे देखिए, जांच जांच किया गया तो पता चला कि 28 तारीख 28 नवंबर को सात बजे से ग्यारह एक तक आईपी एड्रेस से सत्रह अभ्यर्थियों का चॉइस बदल जा चुका है। तो इसके लिए एफआईआर दर्ज किया गया हुआ है। अब क्या कहता है, चॉइस में छेड़छाड़ का प्रमाण मिल चुका है, तो इसीलिए अब बच्चों के साथ कोई भेदभाव ना है, इसीलिए क्या किया गया है कि सब कुछ रद्द कर दिया जा चुका है और अब फिर से चॉइस फिलिंग करना होगा। एडमिशन जो करवा चुके हैं उनके लिए भी एक दुख का खबर है कि अब जो है आ, सब कुछ रद्द कर दिया चुका है, फिर से शुरू से शुरू करना होगा। तो देखिए डेट क्या लिखा हुआ है, starting date of online choice filling जो है या एडिटिंग का वो पाँच एक है, मतलब पाँच जनवरी से है और लास्ट डेट आठ तक है, मतलब इसी इसी बीच में हम लोग को सब कुछ करना होगा। उसके बाद सीट अलॉटमेंट पब्लिकेशन डेट आएगा, मतलब सीट अलॉटमेंट जो है वो हम लोग को ग्यारह जनवरी को मिल जाएगा और फिर हम लोग अलॉटमेंट लेटर ग्यारह से चौदह तक डाउनलोड कर सकते हैं और बारह से चौदह जनवरी तक हमको एडमिशन करवाना होगा। फिर सेकेंड राउंड का अलॉटमेंट लेटर आएगा, मतलब वेरिफिकेशन और एडमिशन फर्स्ट राउंड का हो जाएगा, उसका सेकेंड राउंड का पब्लिकेशन डेट सत्रह जनवरी का आएगा और फिर सत्रह से बीस तक हम लोग उसका एडमिशन करवा सकते हैं, अठारह से बीस तक।
और जिन बच्चों को।
इससे हम लोग को ये मालूम चलता है कि जिन बच्चों को कॉलेज जो है कम चॉइस फिलिंग करने का नहीं मिला था उनके लिए खुशखबरी की बात है कि फिर से वो एडिट कर सकते हैं, और जिनका अच्छा कॉलेज मिल चुका था उनके लिए थोड़ी सी दुख की बात है। आगे का और सभी कुछ बात है, जैसे कि यहाँ पे है दिया हुआ यूजीएससी का आई आईडी और पासवर्ड के बारे में। तो यूजीएससी आईडी तो सेम रहेगा, लेकिन वेबसाइट पर जा करके पासवर्ड जो है पुराने वाले को चेंज करना होगा। ओटीपी ऑथेंटिकेशन का ऑप्शन आएगा जिसको चूज करने के बाद हम लोग का नया पासवर्ड बनेगा, लेकिन मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी जो है वो सब चेंज नहीं किया जाएगा, क्योंकि जिस मोबाइल नंबर को आप दिए हुए हैं या ईमेल आईडी, उसी दोनों में से किसी एक पे उसका ओटीपी आएगा, जिसके बाद फिर नया पासवर्ड चूज किया जाएगा।
और इसका, इसकी जानकारी जो है BCECE के साइट पे भी होगी, तो वहाँ से भी आप पता कर सकते हैं। अच्छा ठीक है, अब नेक्स्ट नोटिफिकेशन या नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।